Hello friend, good morning and welcome to my channel. जैसा हमने रेगुलर वे से आपके साथ अपडेट करते रहते हैं, उस तरह से आज भी हम देखेंगे। साथ में नवंबर मंथ की एक्सपायरी हो चुकी है, दिसंबर मंथ का स्टार्टिंग है। तो लास्ट मंथ में आपने कितना गेन किया है जरूर एक बार कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा तो उसको भी आप एक बार शेयर कर सकते हैं, उसको मैं और थोड़ा बेटर वे से आपके साथ शेयर करना स्टार्ट करूँगा। साथ में फ्रेंड्स नए हैं तो एक बार जरूर लाइक कमेंट सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाता है, यहाँ से आप मुझसे जुड़ सकते हैं। इसका लिंक मैंने ऑलरेडी दे रखा है। साथ में फ्रेंड्स अभी हम आ गए हैं silver micro के mcx का चार्ट है, जिसमें हम आपके साथ शेयर करते हुए आ रहे हैं कि मार्केट एक रेंज में चलता हुआ आ रहा है। तो उस रेंज की अगर बात कर लेते हैं तो फॉर्मेशन अच्छे चल रहे हैं, एक मार्केट ट्रेंड में भी दिखाई पड़ रहा है, लेकिन उसके साथ ही आपको ये भी ध्यान रखना है कि मार्केट एक रेजिस्टेंस लेवल पे है। तो रेजिस्टेंस लेवल के पास जब भी रहता है तो उसके साथ ही मार्केट को थोड़ा सा हमें केयरफुल होकर ट्रेडिंग का प्लान करना होता है। अभी यहाँ पे seventy six, seventy three thousand, seventy seven thousand three hundred के आसपास क्लोजिंग करने की कोशिश कर रहा है। फाइनली इसके बाद नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस लेवल है 77,600 का रहेगा, उसके बाद में 78,000 ऊपर है। तो फिलहाल आज के लिए जो ट्रेडिंग होने वाली है 76,800 सपोर्ट का काम करेगा, 77,600 ये रेजिस्टेंस का काम करेगा। ये मार्केट के लिए थोड़ा सा अभी 300, 400 पॉइंट, 500 पॉइंट लगभग नीचे और लगभग 300 पॉइंट ऊपर, इसी बीच में मार्केट को ट्रेड करना चाहिए। फाइनली अगर इसके नीचे निकलता है तो फिर नीचे इसके लिए 76,400 का लेवल ऑलरेडी सपोर्ट का काम कर रहा है। अगर आप देखते हैं पिछले दो दिनों से मार्केट इसी रेंज में क्लोज किया है, लगभग 300 से 400 पॉइंट की ट्रेडिंग रही है मैक्सिमम कैंडल्स की, और बहुत छोटी-छोटी कैंडल्स बनी जो मैं आपके, आपके साथ ऑलरेडी शेयर करना। और रेजिस्टेंस जोन है, जब भी डायरेक्शनल मूव नहीं रहता तो वहाँ मार्केट धीरे धीरे करके डिसाइड करता है उसे करना क्या है। फिलहाल थोड़ा सा ट्रेंड बेटर ही लग रहा है, लेकिन हमें रेजिस्टेंस में इसको ध्यान में रख के ही प्लानिंग करनी होगी। अगर आप यहाँ पे देखने की कोशिश कर रहे हैं तो ऑलरेडी ये जो मई मंथ का लेवल था उस लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो आपको यहाँ भी थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। साथ में मार्केट लगातार हायर हाई भी कैंडल बनाते हुए जा रहा है। ये दो कंडीशन यहाँ पे बनती हुई चल रही है जो हमारे फेवर में है। अब इसके बाद में डेली टाइम फ्रेम में अगर फ्रेंड्स हम देखने की कोशिश करते हैं तो डेली टाइम फ्रेम में भी कैंडल, एक भी कैंडल ने निगेटिव सेंटीमेंट्स के लिए अभी इंडिकेट नहीं किया है कि यहाँ से कुछ निगेटिव होने वाला है। जब तक ऐसा जब तक ऐसा कुछ इंडिकेशन ना आए कि मार्केट में कुछ निगेटिव होने वाला है, तब तक हमें मार्केट के साथ जाना होता है और ये ध्यान रखना होता है कि हमें जब भी कोई भी कंडीशन मिले उस कंडीशन को फॉलो करना। फिर हम फिलहाल हम स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हुए चलेंगे और मार्केट एक हायर रेजिस्टेंस लेवल के पास बना हुआ है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट बना हुआ है। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नए हैं तो जरूर लाइक कमेंट सब्सक्राइब करिए, साथ में चैनल को शेयर भी करते रहिए जिससे हम आपके साथ बेटर वे से कनेक्ट कर सकें। और आप कमेंट करना मत भूलिएगा नवंबर मंथ में आपने कितना गेन किया है या फिर आपको कुछ नया और थोड़ा क्लेरिफाई करके वीडियो चाहिए होगी मॉर्निंग की, मैं आपके साथ वो शेयर जरूर करूँगा। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।